ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्टो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16 अगस्त मंगलवार के रासी फल्क के बारे में कि इह दिन में रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थगी महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और भेटर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों के लिए मंगरवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपके वित्ते इस्तिती में काफी सुधार आ जाएगा कुछ नया सुरू करने के लिए आज का समय आपके लिए बहुती अनुपूल है आपकी महनत वे प्रियास के सार्थक परिणाम आज आपके सामने आएंगे विवायोग्गे लोगों के लिए किसी अच्छे रिष्टे संबंदित बात चीत घर में सुरू मिला जुला प्रभाव आज आपके लिए लेकर आने वाला है परन्तु उसे बहतरिन बनाना आपका काम है कुछ समय से नजदी के रिष्टेदारों के बीच जो गिले शकवे चल रहे थे आज वे किसी के माध्यमता से दूर हो जैंगे और रिष्टे में दोबारा मधूरत आएगी परतिष्ट लोगों से मेल जोल बड़ेगा जो आपके लिए भविष्चे के लिए बहुती लाबदाएक साबित होगा धार्मिक इस्थल में जाने का आज प्रोग्राम बनेगा जिससे बहुत अधिक शान्ती और हलका आप महसूस करेंगे घर में सुक्षविदा संबंदित वस्तू के भी खरीदारी होगी कोई कीमिती उपवार भी आज आपको मिल सकता है विध्यार्तियों को अपनी नोकरी संबंदित किसी छेतर में इंटर्व्यू में सफलता के योग बन रहे हैं इसलिए पूरी महनत से अपने कारे पर प्रियासरत रहें अपने उसूलों और सिध्धानतों से किसी भी प्रिकार का समझोता आप ना करें प्रभावसाली वे प्रतीबावान लोगों के साथ में अधिक समय व्यतित करें इससे आपके आत्म बल वे आत्म विश्वास में व्रत दी होगी तथा नकारात्मक विचार दूर होंगे भाग्या से अधिक अपने कर्म पर आज विश्वास रखें दिन आपके लिए आज का बहुती अच्छा है दोस्तो बात कर लेती है अजब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो किसी परिवारिक मसले को लेकर भाई बहनों के बीच कहा सुनी हो सकती है घर के बुजर्गों की सलासे संबंदों को खराब होने से बचाएं धर्म के नाम पर कोई आपका नुकसान कर सकता है इसलिए सावधान रहें घर के किसी बुजर्गों के स्वास्त को लेकर भी आज चिंता रहेगी डॉक्टर के पास भी जाना पड़ सकता है दोस्तों साथी साथ आपको भी अपने स्वयभाव से इगो को खत्म करना होगा जिससे प्रेसानिया जल्द ही हल होंगी किसी भी योजना पर कार्रे करने से पहले उस पर अच्छी तरे से विचार आप हवश्च करें किसी दुखत समाचार मिलने से कुछ समय के लिए मन में उदासी और नकारत्मक विचार उठ सकते हैं परंतु आप जल्द ही सहज हो जाएंगे विध्यारती वर्ग पढ़ाई की अपेक्छा फालतु गलत फैमियों पर अधिक ध्यान देंगे अपने महत्पपूर्ण कागजातों को बहुती अधिक समाल कर रखें क्योंकि अगर खो गए तो प्राप्ती नामुम्किन लग रही है घर में भी छोटी सी बात पर एकारण ही तनाव उत्पन हो सकता है इसलिए ज़्यादा क्रोध करने से बचें दोस्तो सामाजिक गति विदियों पर अधिक ध्यान ना देने की वज़े से कुछ नजदी की लोग आपसे नाराज रह सकते हैं परंतु इन बातों पर ध्यान ना दे कर आप अपने कर्म पर लगे रहें परंतु घर के वरिष्ट लोगों का मान सम्मान अवश्य से बना कर रखें दोस्तो बात कर लेते हैं जापकी लव लाइफ के शिरेने वाली है दोस्तो जीवन साती की भवनाओं का आप सम्मान करें इससे संबंद और अधिक मजबूत होंगे प्रेम संबंद मर्यादा पूर्ण रखें किसी विपरीत लिंगी मित्र के अचानक ही मिलने से आपको आश्चर्य जनक प्रसन्नता महसूस होगी घर परिवार का वातावरन आज बहुती शुकद रहेगा पती पतनी का आपसी सयोग घर में शुक्षांती बना कर रखेगा प्रेम संबंदों के भी आने वाले समय में विवा में परिणित होने के पूर्ण रूप से योग बन रहे हैं जीवन साती का आपको आपके कारों में पूर्ण रूप से शयोग प् दोस्तों साथ इसाथ अपनी व्यस्तता में से कुछ समय परिवार वे बच्चों के लिए भी निकालना आपके लिए आवशक है इससे परिवार में आपकी रेस्पेक्ट और अधिक बढ़ेगी दोस्तों बात कर लेते हैं जापका वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्त आवना लग रही है नोकरी पेशा व्यक्तियों के आफिस का माहोल भहुती आज सांती पूर्ण बना रहेगा कार्य छित्र में अगर किसी प्रकार का निवेश करने की आप सोच रहे हैं तो आज उस कार्य को बहुती गंभीरता से अंजाम दें इससे आपको भैतरीन रिजल् बहुती अच्छा रहेगा नोकरी में भी नई संभावनाएं मिलने की उमीद हैं दोस्तो साती सात कार्य छित्र में दूसरों के हस्त छेप से करमचारियों के बीच फूट पैदा हो सकती है इसलिए अपने निर्ण को प्रातिमिक तादे तथा वैवसाइक गतिविदियों प आज आप किसी कारणों से कार्य छित्र में अधिक समय नहीं दे पाएंगे परंतु सेयोगियों और करमचारियों का आपको उचित सपोर्ट मिलेगा नोकरी पैसा वाले व्यक्तियों को अपने उच अधिकारियों का पूर्ण रूप से सेयोग प्राप्त होगा वैवसाइक चित्र में आपकी कारेच्शमता व्यकावियत की वजह से कामयाभी आपके द्वार खट खटा रही हैं इसलिए पृतेकारों को आप आज बहुति गंबीरता से लें नोकरी पैसा व्यक्तियों को भी उनकी कारेच्शमता के रिए प्रोतशान प्राप्थ होगा जिसकी वजह से उनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा तिम रहेगा तथा आप उड़िया से भरपूर रहेगे आज आप अपने आपको काफी तंदुर्स्त और तनाव मुक्त महसूस करेंगे जाद दोस्तों आज का समय आपके स्वास्त के लिहाज से बहुती अच्छा समय रहने वाला है दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इसनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद भगवान बजरंग बली जी के मंदर जाएं और भगवान बजरंग बली जी को आप केवडे का इत्र वै गुलाब की माला अवश्य चणाएं और साती सात अपनी मनों काम नए मांगे जा दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही सुब फलो के प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कर रहें भगवान बजरंग बली के आसिरवाद से बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तों बगवान बजरंग बली का आसिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै बजरंग अवश्य रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद